नमस्कार में हुनेह बैनिवाल और स्वागत है आपका हल्चलीडिया में आई नज़र डालते हैं आज के खबरों पर शामली में पत्रकार के साथ जियारवी पुलिस दौरा मारपीर के घटना सामने आने के बाद पूरे पत्रकार समाज में रोश व्याप्त है आज बागपत के पत्रकारों में भी रोश देखने को मिला जहां पत्रकारों ने पहले तो शामली की घटना के विरोध में प्रदर्शन किया और उसके बाद एडियम बागपत को राज़ेपाल के नाम ग्यापन सोपा पत्रकारों ने घटना में लिप पे तमाम सिपाहियों की सेवा समाप करने की मांग उठाई है क्योंकि उन तमाम आरोपी पुलिस कर्मियों ने लोगतंतर पर हमला किया है और पत्रकारों को सरे आम पीट कर उन्होंने नैतिक्ता को तार तार किया है दरसल पत्रकारों का विरोध श्वामले जनपत के एक नीजी चैनल के पत्रकार अमिद शर्मा की S.O.J.R.P. राकेश कुमार दुआरा पुलिस कर्मियों के साथ मिलकर बेरहमी से पिटाई को लेकर था बागपत में पत्रकारों ने महमहीम राज़ेपाल के नाम ग्यापन देते हुए दोशी इंस्पेक्टर के खिलाफ सक्त कारवाई की मांग की है और राज़ेपाल से तमाम पुलिस कर्मियों की नोकरी सेवा समाप करने की मांग उठाई है पत्रकारों में अनवर, देविंद्र चोहान, मनुदेव सिंग, दुश्यन त्यागी, दिवाकर जा, हैदर मलिक आदी, कई लोग मौजूद रहे देखे जिस तरह से परदेश भर में पत्रकारों का उत्पिडन बढ़ रहा है, पत्रकारों साथ मार पीट की जा रहे है, उनने जेल बेजा जा रहा है ऐसे ही गटना करम में सामली जन्पद में एक पत्रकार की कवरेज के दुरान जियारपी थाना द्यक्स और प्लिस कर्मी पिटाई कर देते हैं बेतासा यहां तक कि हवलात मेरे जाकर उसके मुँँ में पैशाब कर दिया जाता है, इससे निदनी और करत और कुछ नहीं हो सकता एक सब्बे समाज में इस तरीकी गटना बेहद निदनी है, आज हमने महमें राज्येपाल के नाम संबोधिते ग्यापन दियाए डियम बाकपत को कि इस तरीके के जो करमचारी हैं अफसर हैं उनकी सेवा समाप्त की जाए